जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। जनता जनार्दन होती है, चाहे नेता हो या अभिनेता, वो किसी को भी नहीं बख्शते। और इसका सीधा सीधा और सटीक एग्जाम्पल आज की डेट में हम लोग बॉक्स ऑफिस पर देख ही रहे हैं। सर्कस का जो बुरा हाल हुआ है वो ये बताने के लिए काफ़ी है कि कभी भी किसी इंसान को इतना ज़्यादा खुद की काबिलियत के ऊपर ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब वो अति आत्मविश्वास से भर जाता है तो कहीं ना कहीं उससे गलतियां हो जाती हैं। और उन्हीं गलतियों के स्वरूप में आज की डेट में हम देख रहे हैं कि सर्कस का क्या कुछ परिणाम हुआ है। सर्कस कलेक्शन निकाल नहीं पा रही है, बॉक्स ऑफिस के ऊपर वो दम तोड़ती हुई दिखाई दे रही है और कलेक्शन उसका पचपन साठ करोड़ से ऊपर चला जाए तो बहुत बड़ी बात है। ऐसे में ये मूवी अपनी रिकवरी भी नहीं कर पाएगी बजट की। रणवीर सिंह के लिए भी ये एक बहुत ही बड़ा अवसाद वाला समय है, क्योंकि उनकी लगातार ये तीसरी मूवी फ्लॉप हो रही है। अब ऐसे दौर में जब आमिर खान, शाहरुख खान, सलमान खान जैसे की भी मूवीज़ नहीं चल पा रही हैं, तो ऐसे में रणवीर सिंह तो फिर भी एक काफ़ी नए चावल है। अब ज़रा जान लेते हैं कि क्यों आखिर रणवीर सिंह के लिए रोहित शेट्टी की ये फिल्म बहुत बुरी साबित होने वाली है। कहते हैं रोहित शेट्टी एक हिट मशीन है, वो जो भी फिल्म का निर्माण करते हैं वो हिट और सुपर हिट ना हो ऐसा संभव ही नहीं हो सकता। लेकिन इस बार ये कहावत बिल्कुल गलत साबित हुई और रोहित शेट्टी के निर्देशन में बनी फिल्म Cirkus Box Office पर बुरी तरह से असफल हो रही है। रोहित शेट्टी की इस फिल्म में कई बड़े नाम शामिल थे। बाजार में कहे जाने वाले स्टार रणवीर सिंह इस फिल्म के मुख्य किरदार थे और वो भी एक नहीं बल्कि डबल रोल में। इसके अलावा फिल्म में बड़े-बड़े कॉमेडियंस भी शामिल थे। संजय मिश्रा, सिद्धार्थ जाधव ने बीते दिन रिलीज हुई फिल्म सर्कस में अपना जलवा बिखेरा, लेकिन कई अन्य बड़े कलाकारों की लिस्ट होने के बावजूद भी फिल्म सर्कस दर्शकों पर वो छाप नहीं छोड़ पाई जैसा असर रोहित शेट्टी की अन्य फिल्मों का रहता है। लिहाजा अपने पहले हफ्ते में रोहित शेट्टी द्वारा बनाई गई और रणवीर सिंह द्वारा अभिनयकृत फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बेहद धीमी रही और खुद को एक बड़ी फ्लॉप फिल्म की लिस्ट में शामिल करवा लिया। यहां पर हम बात करेंगे रोहित शेट्टी की फिल्म सर्कस के बारे में, जिसने अपने पहले हफ्ते में कुछ करोड़ का ही मात्र कलेक्शन किया है और वाकई में जाते जाते बॉलीवुड को एक और झटका दिया है साल 2022 का। दरअसल पिछले सप्ताह शुक्रवार को जब सर्कस फिल्म रिलीज हुई तो क्रिटिक्स के द्वारा फिल्म को खराब रिव्यू मिले। सभी समीक्षकों और आलोचकों ने फिल्म को पूर्ण रूप से खारिज कर दिया। लेकिन देखा यह गया है कि ज्यादातर क्रिटिक्स ने जब जब रोहित शेट्टी की फिल्म को खराब रिव्यू दिया है तब मूवी ने उतना ही अच्छा बिजनेस किया है। अब यहां पर सबसे बड़ी बात यह है कि लोगों के खराब रिव्यू देने का असर यह हुआ कि जो फिल्म 15 करोड़ से 20 करोड़ रुपए की ओपनिंग ले सकती थी उसने मात्र 6 करोड़ 25 लाख रुपए की ओपनिंग करी। अब देखिए, फिल्म के पहले वीकेंड में भी फिल्म की कमाई न्यूनतम सी ही रही और फिल्म ने शनिवार और रविवार को मात्र 14 करोड़ 25 लाख रुपए का ही कलेक्शन निकाला। अगर फिल्म के पहले वीकेंड कलेक्शन की बात करें तो वो निकला मात्र 20 करोड़ 50 लाख रुपए, जो कि फिल्म का पहले दिन का कलेक्शन होना चाहिए था। अगर हम लोग पैंडेमिक के पहले की बात करें तो भाई इसी तरह की कमाई हुआ करती थी। फिल्म ने जिस हिसाब से अपने वीकेंड पर निराशाजनक प्रदर्शन किया था उससे यह अंदाजा लगाया जा चुका था कि यह फिल्म वीकडेज में और भी ज्यादा घटिया कारोबार करेगी और हुआ भी कुछ वैसा ही।
फिल्म वीकेंड के बाद 4 दिनों में 10 करोड़ रुपए का कारोबार भी नहीं कर सकी। जिस फिल्म का कलेक्शन 2 दिनों में करीब 30 करोड़ रुपए के ऊपर होना चाहिए था, वो फिल्म अपने एक हफ्ते में भी 30 करोड़ रुपए का कारोबार नहीं कर पाई। सर्कस फिल्म ने एक हफ्ते में मात्र 29 करोड़ 25 लाख रुपए का बिजनेस किया है। तो ऐसे में उससे अपने दूसरे शुक्रवार को ज्यादा उम्मीदें लगाना तो बुरा ही है। रणवीर सिंह की अगर फिल्मों की बात करें तो लगातार ये तीसरी फिल्म है जो रणवीर की बुरी तरह से फ्लॉप होने जा रही है। उनकी फिल्म 83 बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह से असफल हुई, जिससे लोगों को काफी उम्मीदें थीं। इसके बाद उनकी जयेश भाई जोरदार भी बुरी तरह से असफल हुई और अब सर्कस फिल्म भी एक बड़ी फ्लॉप फिल्म की लिस्ट में शामिल हो गई। रणवीर सिंह इस साल अपनी कुछ गलत फोटोग्राफ की वजह से भी काफी चर्चाओं में रहे थे और काफी बुरी तरह ट्रोल हुए थे और लगातार 3 बड़ी फिल्में फ्लॉप होने के बाद उन्होंने मतलब जिस तरह से बॉलीवुड के गर्त में जाने के ऊपर कंट्रीब्यूशन दिया है वो तो किसी से छुपा हुआ ही नहीं है। बॉलीवुड की कई फिल्में बॉक्स ऑफिस पर इस साल पिटी हैं और रणवीर सिंह के अगर इसमें योगदान की बात करें तो उन्होंने भी अपनी तरफ से इसमें 3 फिल्मों का योगदान दिया है। तो अक्षय कुमार का योगदान इसमें सबसे बड़ा रहा है, हालांकि उन्होंने तो 5 से 6 फिल्में इस साल फ्लॉप दी हैं, लेकिन सबके बावजूद भी एक बड़ा तबका ये मान रहा था कि रणवीर सिंह और रोहित शेट्टी की जो जुगलबंदी है वो इस बार इस फिल्म के थ्रू काम कर जाएगी। लेकिन ट्रेलर को देखने के बाद ही पब्लिक निराश थी और लोगों को समझ में नहीं आ रहा था कि ये किस प्रकार का कंटेंट बना के दे दिया है। तो यहाँ पर अब सवाल जो है वो व्यापक तौर पर कहीं से भी गलत नहीं उठाए जा रहे हैं। आपका कहना इस बारे में comment करके जरूर बताएं। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।